Student, success point Kota channel में आप सभी का स्वागत है। स्टूडेंट्स, हमारे चैनल पर हिंदी साहित्य का संबंधित एक श्रृंखला चल रही है जिसमें हमने बहुत ही अच्छे तरीके से हिंदी साहित्य को पढ़ रहे हैं। लेकिन आज हमारी एक और नई सीरीज स्टार्ट हो रही है, वो है काव्यशास्त्र की। ठीक है, तो हम अपने चैनल पे अभी काव्यशास्त्र की क्लासेस भी लेकर के आएंगे। कल से सेवनटीन से ये मॉर्निंग में, डेली मॉर्निंग में आपके पास आ जाएगी नौ बजे तक। ठीक है, नाइन ओ क्लॉक तक आपको ये काव्यशास्त्र की क्लासेस मिलेंगी। और स्टूडेंट्स, जो आज ये फर्स्ट क्लास है, फर्स्ट क्लास के अंतर्गत हम काव्यशास्त्र को बहुत बेसिक से पढ़ेंगे। ठीक है, बेसिक का मतलब कि हम काव्य क्या होता है, काव्य का स्वरूप किस प्रकार होता है और काव्य के अंग क्या है, इसको एक विस्तार से हम पढ़ेंगे। क्योंकि काव्य शास्त्र को समझने से पहले एक काव्य हिंदी साहित्य के एक हिंदी के स्टूडेंट को काव्य का अर्थ भी समझना चाहिए। तो हम इसको बहुत बेसिक से लेकर के चलेंगे काव्य शास्त्र को, क्योंकि ये थोड़ा कठिन पड़ता है, तो हम इसे इसको थोड़ा स्टार्टिंग से ही सरल लेकर के चल रहे हैं। चलिए, हम ज्यादा बातें ना करते हुए काव्य शास्त्र में पहला टॉपिक हम स्टार्ट करते हैं, काव्य का स्वरूप किस प्रकार है। और जिस बुक को मैंने आधार बनाया है वो बुक का आपको फोटो भी क्लासेस के अकॉर्डिंग ही मिल जाएगा। ठीक है, मैं अपने थंबनेल में लगा दूंगी, आपको पता पड़ जाएगा कि किस बुक को मैंने आधार बनाया है। हम इसको विस्तार से डिस्क्रिप्शन वर्णित करते हुए भी पढ़ेंगे और नोट्स वाइज भी पढ़ेंगे, दोनों फॉर्म्स में हम इसको लेकर के चलेंगे। तो स्टूडेंट, ज्यादा बातें ना करते हुए आगे हम अपनी क्लास को स्टार्ट करें। जो भी मैं विषय वस्तु पढ़ाती हूँ वो आप हमारे telegram चैनल से प्राप्त कर सकते हैं। telegram link है success point Kota official channel. ठीक है स्टूडेंट, चलिए आगे हम पढ़ें काव्य का स्वरूप। काव्य क्या है, काव्य का स्वरूप किस प्रकार है। तो देखिए, काव्य किसका, वाग्मय का ही एक अंग है। कहने का मतलब वाग्मय का मीन्स जो होता है, अर्थ वो होता है कि भाषा में निहित संपूर्ण साहित्य को अपने अंदर समाहित कर लेना। ठीक है, वाग्मय का ही एक अंग है। वाग्मय का अर्थ है शब्द अर्थमय साहित्य। एक ऐसा साहित्य है, भाषा का एक ऐसा साहित्य है जो शब्द और अर्थ, जो शब्द को भी समझता हुआ चले और अर्थ से भी संबंधित हो, एक ऐसा साहित्य। क्लियर? बहुत समझना डीप में। अगर आपको यहां से कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ ना बेटा, तो काव्यशास्त्र बहुत सरल है, कोई कठिन नहीं है। ठीक है, तो शब्द और अर्थमय, अर्थ जिस शब्द के अंदर अर्थ भी हो, ठीक है, अर्थ भी समझ में आए, एक ऐसा साहित्य है। भाषा के अंतर्गत संपूर्ण साहित्य वाग्मय होता है जो शब्द और अर्थमय हो। ठीक है, अर्थात जो कुछ भी लिखा पढ़ा जाता है, आगे देखिए, जो कुछ भी पढ़ा लिखा जाता है, आज जो मैं आपको पढ़ा रही हूँ, लिखा लिख करके लिख करके मीन्स किसी भी तरीके से आपको लिख रहे हो, आप उसको नोट्स के रूप में लिख रहे हो, कैसे भी रूप में लिख रहे हो, जो साहित्य कलेक्ट हो रहा है, पूर्व के साहित्यकारों के द्वारा पुस्तकें लिखी गई हैं, संस्कृत के काव्य शास्त्रियों के द्वारा लिखी गए ग्रंथ, ये सब क्या है, ये सब वाग्मय है, संपूर्ण साहित्य है भाषा का, वह वाग्मय माना जाता है। क्लियर? यहाँ तक क्लियर आपको? चलिए आगे बढ़े।
इस प्रकार काव्य इस प्रकार काव्य भी वाग्मय के अंतर्गत माना जाएगा, क्योंकि इसके अंतर्गत अंतर्गत भी कई संस्कृत काव्य शास्त्रियों ने ग्रंथ लिखे, ठीक है। धीरे धीरे हिंदी शास्त्री, पाश्चात्य काव्य शास्त्री आए, तो एक भरपूर भरा पूरा काव्य शास्त्र है, ठीक है, मतलब एक भरपूर काव्य है। आगे देखिए साहित्य है, काव्य में जो कुछ लिखा जाता है, और आगे देखिए काव्य में जो कुछ लिखा जाता है वह चमत्कृत और आनंद प्रदान करने वाला हो। जो भी जिस भी प्रकार की रचना की जाती है वो चित्त को, वो हृदय को, ठीक है ना, हृदय को चमत्कृत मतलब परिष्कृत करना चाहे और आनंद प्राप्त करने वाला हो, बोरियत महसूस करने वाला नहीं हो। एक ऐसी शिक्षा, एक ऐसा काव्य, एक ऐसा साहित्य जो भाषा को, शैली को, भावों को चमत्कृत मतलब चमका तो दे ही सही, साथ में हमारे चित्त को भी आनंद प्राप्त प्राप्त करवाए, ठीक है। यहाँ तक क्लियर। आगे बढ़े। जबकि काव्य से इतर, काव्य से अलग, काव्य से इतर आने वाले वाग्मय में राजनीति शास्त्र, भूगोल आदि रूपों में मात्र जानकारी का खजाना है। जब आप पॉलिटिकल साइंस न्यूज़पेपर में जब ये राजनीति की खबरें सुनते हैं, भूगोल से संबंधित आप जानकारियों को पढ़ते हैं, जैसे आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में तैयारी करते हैं तो आप राजस्थान विज्ञान सॉरी राजस्थान जी के या एम पी जी के, जितना भी आप पूरा इंडिया जी के, वर्ल्ड जी के को पढ़ते हैं, ज्योग्राफी को पढ़ते हैं, पॉलिटी को पढ़ते हैं, हिस्ट्री को पढ़ते हैं, ये सब क्या है, ये सब आ, काफी भरपूर ज्ञान है, लेकिन ये क्या है, नीरस होता है, इसको हमें बहुत दिमाग में रखना पड़ता है। लेकिन साहित्य एक ऐसा विषय है, काव्य एक ऐसा विषय है जिसको हमें आनंद के साथ पढ़ना होता है, ठीक है, चित्त में समाहित करना होता है, उसको रटने वाली चीज नहीं है, समझने वाली चीज है। हिंदी एक ऐसा विषय है, हिंदी में आप कभी भी कोई चीजें रटिए नहीं। ये बात अलग है कि कवियों के और कवियों के ग्रंथों को हमें याद रखना पड़ता है, लेकिन आप उसको भी पांच से दस बार लिखेंगे तो वो भी इजी वे में याद हो जाएंगी। लेकिन आधे से ज्यादा हिंदी एक ऐसा काव्य, एक ऐसा साहित्य है जो आपको आनंद प्रदान करता है और कैसे वो आपको आपकी भाषा को उत्कर्ष की ओर ले जाता है, तभी तो वो साहित्य है, लिटरेचर है, ठीक है। अब देखिए आगे देखिए, उन्होंने कहा, इसमें लिखा हुआ है कि राजनीति शास्त्र, भूगोल आदि रूपों में मात्र जानकारी का खजाना, आपको कंटेंट, आपको नॉलेज, सूचनाएं तो भरपूर मिलेंगी, राजनीति में भी मिलेंगी, भूगोल में भी मिलेंगी, इतिहास में भी मिलेंगी। ये खजाना है जानकारियों का, जो वह भी मात्र तथ्यात्मक, मैंने आगे कहा जो तथ्य हैं और नीरस है। एक अपन की बुद्धि कितनी चीजों को ध्यान रखेगी, ठीक है ना। कई बार जीके भूलते भी हैं, क्योंकि क्या है, उसको बार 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 रिवीजन और नई चीजें बदलती जाती हैं, नई चीजें आती जाती हैं, तो एक तरीके से क्या है, ये नीरस विधि है। लेकिन काव्य क्या है, आगे देखिए, काव्य काव्य रमणीय अर्थ प्रदान करने वाला होता है। रमणीय अर्थ मतलब एक रमणीयता, चमक, आनंद प्रदान करने वाला होता है। पढ़ते ही आप देखिए, कभी मीरा के पद पढ़िए, कबीर के दोहे पढ़िए, कितना आनंद आता है। पढ़ते पढ़ते वो चीजें हमें याद भी होती हैं, ठीक है ना, होती है ना। कबीर के दोहे हैं, मीरा के पद हैं, रहीम के दोहे हैं, बिहारी के, ये सब क्या है, पढ़ते पढ़ते हमें एक आनंद की प्राप्ति भी करा देते हैं, रमणीयता लेते हुए। अर्थात काव्य के अतिरिक्त वाङ्मय की अन्य विधाओं में रमणीयता की अपेक्षा नहीं होती। काव्य के अतिरिक्त जो ये काव्य है, इसके अतिरिक्त हम अन्य विधाओं में उम्मीद नहीं कर सकते कि हमें आनंद की प्राप्ति, चमत्कार, ऐसे शब्द परिष्कृत, इस तरीके की अपेक्षा हो, ठीक है। सिर्फ मात्र वो क्या होते हैं, तथ्य होते हैं, मात्र वहां तथ्यों का पृष्ठ प्रेषण होता है। पृष्ठ प्रेषण मतलब कि वहां पर तथ्यों को विस्तार रूप से समझाया जाता है, तथ्यों को याद करना पड़ता है। तभी कई बार विद्यार्थी नीरस हो जाता है, लेकिन साहित्य का विद्यार्थी कहा जाता है कि आनंद के साथ उसके पास भाषा का भंडार होता है बोलने के लिए, होता है ना। चलिए आगे देखिए, इतिहास, भूगोल, राजनीति विज्ञान में लिखित साहित्य के उदाहरण हैं। मात्र जहां मात्र तथ्यात्मकता होता, तथ्य मतलब जो हमें बिंदु याद रखने होते हैं, वास्तविक सत्य होते हैं, लेकिन वो हमें दिमाग में रखने पड़ते हैं। यहाँ पर हमें पढ़ते पढ़ते आनंद की प्राप्ति होती है कि मतलब चित्त को। किंतु काव्य में जो कुछ शब्दार्थ शब्दार्थ में लिखित साहित्य होता है, जो कुछ भी जितना भी साहित्य है लिखा हुआ है, वो अर्थपूर्ण भी होता है, वह रमणीयता का बोधक होता है। कहने का मतलब जैसे आपने कबीर के दोहे पढ़े तो सिर्फ पढ़ना ही नहीं है, उसका अर्थ भी है, उन शब्दों का अर्थ भी है, और एक तीसरा अर्थ निकलता है कि किस प्रकार से उनके अर्थों के आधार पर हमें आनंद प्राप्त होता है, ठीक है। तो कुछ शब्दार्थ शब्दार्थमय लिखित साहित्य होता है काव्य के अंदर, जो रमणीयता का बोधक होता है। क्लियर। आगे देखिए, शब्दार्थ में शब्दार्थ में इस रमणीयता को लाने में सर्वाधिक भूमिका किसकी होती है? अलंकारों की। अलंकार एक ऐसे आभूषण है जिस प्रकार एक स्त्री के आ, स्त्री अपने आभूषणों के द्वारा सुंदर दिखती है, ठीक है, दिखती है, एक अ, अल, अलंकृत होती है, उसी प्रकार शब्द में भी जब अलंकारों का प्रयोग होता है शब्दार्थों के अंतर्गत इस रमणीयता को लाने में बहुत जो अच्छी भूमिका निभाते हैं वो कहते हैं अलंकार। और अलंकार का अर्थ क्या होता है? आभूषण। आभूषण ऐसे नहीं कि हम शब्दों को उनके अर्थों के आधार पर उनको कभी अंगूठी पहनाए, हार पहनाए, ये नहीं, उनके शब्दों में इस प्रकार से आभूषणों का प्रयोग हो, इस प्रकार से अर्थों का प्रयोग हो कि वो अलंकृत हो जाए, चमक जाए, रमणीयता आ जाए, ठीक है ना।
ये सबसे ज्यादा एक शब्द काव्य के अंतर्गत होता है कि रमणीयता लाने में सर्वाधिक भूमिका कौन करता है? अलंकार प्रदान करता है। ठीक है, तो उसको और परिष्कृत कर देता है। जिस प्रकार एक नारी, ऐसे भी हम देखने, लेकिन जब कभी किसी शादी में जाते हैं तो वो आभूषणों से सज धज के जाती है, तब सब पहनेगी, गले के हार, चूड़ी, ये सब। क्यों? क्योंकि वो और ज्यादा परिष्कृत और ज्यादा सुंदर दिखना चाहती है। यही चीज है। इसी प्रकार काव्य भी है। काव्य में आभूषण, अलंकार आभूषणों का कार्य करते हैं। अब इसको जितना हमने देखिए स्टूडेंट, जितना हमने यहाँ पे डिटेल में पढ़ा, अब इसको हम नोट्स वाइज पढ़ेंगे किस प्रकार से। अब हमें इतनी सारी डिटेल नहीं लिखनी इसकी, नोट्स के आधार पे कैसे पढ़ना है। देखिए काव्य का स्वरूप, काव्य का स्वरूप क्या है? काव्य वाग्मय का एक अंग है। वाग्मय का अंग अर्थ होता है संपूर्ण भाषा का साहित्य, जो शब्द अर्थमय साहित्य, जो कुछ भी लिखा जाए पढ़ा जाता है वो साहित्य होता है। ठीक है, वाग्मय का अर्थ है शब्द अर्थमय साहित्य, जो कुछ भी लिखा पढ़ा जाता है। इस प्रकार काव्य भी वाग्मय के अंतर्गत आता है, उस साहित्य के अंतर्गत आता है। जो हमने ऊपर पढ़ा उसको हम नोट्स में डिस्क्राइब कर रहे हैं। आगे देखिए काव्य, काव्य क्या है? जो लिखा जाता है, जो भी कोई भी कवि, कोई भी रचनाकार या कोई काव्यशास्त्री जब कुछ काव्य लिखता है तो वो चमत्कृत हो, चमत्कृत मतलब शब्दों को इस तरीके से रखा गया हो कि वो एकदम चमत्कृत दिखाई दे, चमत्कार हो जाए, प्रत्येक व्यक्ति के दिल तक, प्रत्येक व्यक्ति के हृदय तक वो बात घर कर जाए। यही तो है, इसी प्रकार का तो काव्य होता है कि कोई सी भी कविता, आज देशभक्ति कविता किसी के हृदय को एक आ, एक कविता बनाई जाती है, वो संपूर्ण देश के, संपूर्ण विश्व के लिए उत, उद्दे, उद्दे, उद्दीपन का कार्य करती है। यही तो चमत्कार है किसी कविता का, जो आनंद प्रदान करने वाली हो। आप देखिए गाने ही देखिए, गाने क्या है, काव्य ही तो है। कोई से भी गाने देखिए, देश नु चलो देश नु चलो देश मांगता है कुर्बानियां, तो ये सब क्या है? जब ये अपन गाना सुनते हैं तो ये गाना हर हर भारतवासी के अंतर्गत अंत, अंदर एक देश प्रेम जागृत करता है, और ये देश प्रेम आनंद का है, वीर का, वीरता का है। तो यही चीज तो क्या है, काव्य है। ठीक है, जो कुछ लिखा जाता है काव्य के अंतर्गत वो चमत्कारपूर्ण हो, शब्दों को ऐसे चुना गया, देखिए देश नु चलो इस, इस शब्दों को ऐसे लिखा गया, ऐसे चुना गया और इस प्रकार से काव्य लिखा गया कि प्रत्येक देशवासी के अंतर्गत आनंद, अपने देश के प्रति पूर्ण समर्पता का भाव आ गया। ठीक है, रमणीयता अर्थ प्रदान करने वाला होता है। आगे देखिए, शब्दार्थ में इस रमणीयता को लाने में सर्वाधिक महत्वपूर्ण भूमिका किसकी होती है? अलंकारों की। आभूषण, इस प्रकार से शब्द और अर्थ को के साथ अलंकारों को रखा गया, प्रयोग किया गया कि उसमें रमणीयता आ गई, मतलब आनंद आ गया, चमक आ गई, सुंदरता बढ़ गई शब्दों की। अब देखिए काव्य के इतर, अभी हमने काव्य के इतर पढ़ा, काव्य के अलग जो जो मतलब तथ्य होते हैं वो सिर्फ मात्र जानकारी होती है, ठीक है। मात्र जानकारी का खजाना, शब्द तो वाक्य तो बहुत होते हैं, तथ्य तो बहुत होते हैं, लेकिन वो नीरस विधि से होते हैं। जैसे राजनीति विज्ञान भूगोल विषय के अंतर्गत जो रखे गए हैं तथ्य कितने सारे होते हैं, ठीक है। अनुच्छेद, आप अनुच्छेद याद करते करते थक जाएंगे राजनीति विज्ञान के अंतर्गत, ठीक है। भूगोल में दिशाएं और आए दिन जो भी पर्वत पठार ये सब बदलते जा, इतने सारी चीजें हैं कि तथ्यात्मक याद करते करते विद्यार्थी परेशान हो जाता है। लेकिन काव्य को आपने एक बार समझा, साहित्य को एक बार आपने समझा, तो वो आपके दिमाग से कभी जाएगा ही नहीं। बस बशर्ते इसको बहुत अच्छे तरीके से समझना है, ठीक है, आनंद के साथ समझना है, क्योंकि साहित्य विषय ही यही है कि हमें आनंद के साथ पढ़ना है, टेंशन के साथ पढ़ना नहीं है, ठीक है। चलिए अब आगे देखिए, काव्य की परिभाषा आचार्य भामह ने क्या दी? काव्य की परिभाषा शब्दार्थों सहितो काव्यम, ठीक है, शब्द अर्थ सहित जो होता है वही काव्य है। ये किन्होंने कहा? भामह ने। इसी प्रकार रुद्रट ने भी शब्दार्थ सहित काव्य कहा, नन्नु शब्दार्थो काव्यम। ये सभी उन्होंने कहा जिसके अंतर्गत शब्द और अर्थ से समाहित जो काव्य बनता है वही क्या है? काव्यशास्त्र है, वही काव्य है, वही काव्य का स्वरूप है, ठीक है। ये किसने कहा? अब देखिए अपन को जो याद रखना है ना, इनके वाक्य, इनके वाक्य एग्जाम में आते हैं। आचार्य भामह ने क्या कहा? शब्दार्थों सहितो काव्यम। तो हमें ये ध्यान रखना है शब्दार्थों सहितो, ये सहितो ध्यान रखना है कि ये किसमें आया? भामह में। मैं एक याद करने का ट्रिक बता रही हूँ जो यहाँ से ये चीजें आती हैं। इसी प्रकार रुद्रट ने भी शब्दार्थ सहित को काव्य कहा है कि शब्द के और अर्थ के सहित जो होता है वो काव्य कहलाता है। ये अब देखिए रुद्रट का हमें कैसे ध्यान रखना है, नन्नू, नन्नू रुद्रट, नन्नू शब्दार्थो काव्यम, ठीक है, शब्द और अर्थ सहित जो होता है वो काव्य कहलाता है। अब नेक्स्ट देखिए कौन है ये? साहित्य दर्पण के रचयिता। साहित्य दर्पण के रचयिता आचार्य विश्वनाथ। साहित्य दर्पण के रचयिता कौन है? आचार्य विश्वनाथ। इन्होंने क्या कहा? वाक्यम रसात्मक काव्यम। इन्होंने परिभाषा दी रसात्मक वाक्य, जिसके अंतर्गत हमें रस की अनुभूति हो, वात्सल्य रस की, श्रृंगार रस की, हास्य रस की, रौद्र रस की भी, जिसके अंतर्गत हमें रस की अनुभूति हो वो वाक्य रसात्मक काव्यम, वही काव्य है। ये किसने कहा? आचार्य विश्वनाथ जी ने साहित्य दर्पण के अंतर्गत इनकी रचना है ये। फिर देखिए नेक्स्ट, पंडित जगन्नाथ ने रमणीय अर्थ के प्रतिपादक शब्द को काव्य कहा है। जो एकदम चमत्कारपूर्ण हो, रमणीय हो, ऐसे अर्थ के अर्थ को क्या कहा है पंडित जगन्नाथ जी ने? काव्य। रमणीयार्थ प्रतिपादक शब्दम काव्यम, ठीक है। फिर देखिए काव्य की परिभाषा है। अब हमने इसको डिस्क्रिप्ट में पढ़ा, डिस्क्रिप्टिव पढ़ा, वर्णित करा, अब हमें इसको शॉर्ट में याद कैसे करना है, तो इसको शॉर्ट में याद करने का भी तरीका बता रहे हैं।
चलिए, अभी जो हमने पढ़ा वो हमने काव्यशास्त्र की परिभाषाएं पढ़ी। अब इसको हमें लाइफ टाइम याद कैसे रखना है, कंपटीशन एग्जाम के लिए हमें किस तरीके से, क्योंकि इतने सारे आ, आगे काव्यशास्त्री, संस्कृत काव्यशास्त्रियों ने परिभाषाएं दी हैं, तो हम इसको याद कैसे करेंगे, तो याद करने का ट्रिक भी आना चाहिए। तो काव्य की परिभाषा को देखिए हमें किस तरीके से ध्यान रखना है। देखिए, भामह ने शब्दार्थो, इस तरीके से रुद्रट नन्नू, इस तरीके से अपन को ध्यान करते चलना है। उनकी परिभाषा का फर्स्ट वर्ड हमें उठाना है, शब्दार्थों सहितो, सहितो, क्योंकि कई जगह पे शब्दार्थों का प्रयोग ज्यादा प्रयोग हुआ है, शब्दार्थों सहितो काव्यम, तो शब्द भामह सहितो, शब्द और अर्थ सहित, रुद्रट नन्नू, ठीक है। फिर विश्वनाथ जी ने साहित्य दर्पण में क्या कहा है, पहले अपन ने ऊपर परिभाषाएं पढ़ी, फिर उसी के आधार पर इस चीज को पढ़ा, तो इन्होंने वाक्यम रसात्मक काव्यम, तो हमें क्या उठाना है, वाक्य। इस तरीके से अपन को शॉर्ट नोट्स बनाने चलने हैं, डेप्थ में पढ़ करके शॉर्ट बनाना है, ठीक है। फिर पंडित जगन्नाथ, ये वो नोट्स है स्टूडेंट्स जो मैं खुद बनाती हूँ और आपको इस लेवल पर समझाती हूँ, ठीक है। पंडित जगन्नाथ रमणीयार्थ, इस तरीके से शॉर्ट्स में आपको, आप मुझे जरूर बताइएगा आपको ये पढ़ाना कैसा लगा और हम इसमें कितना अच्छा बदलाव कर सकते हैं, आप ये भी जरूर मुझे बताइएगा। वीडियो को पूरी देखिए स्टूडेंट, तभी आपको काव्यशास्त्र बहुत अच्छे तरीके से समझ में आएगा। चलिए, अभी जो परिभाषाएं हमने पढ़ी वो संस्कृत काव्यशास्त्रियों की थी। किनकी थी? संस्कृत के काव्यशास्त्रियों की, जो संस्कृत के रचनाकार आए। अब ये सब जो हम काव्यशास्त्र पढ़ते चलेंगे ना, दो है, एक तो भारतीय काव्यशास्त्र और पाश्चात्य काव्यशास्त्र। अब काव्य के संबंध में, पोएट्री के संबंध में पाश्चात्य काव्यशास्त्रियों ने क्या कहा, ये भी महत्वपूर्ण है, ठीक है। तो इन्होंने कहा, देखिए आगे, पाश्चात्य विद्वान कॉलरिज ने कहा कि सार्थक, सार्थक मतलब अर्थपूर्ण, शब्द वो जिसका अर्थ हो, सार्थक और सुंदर शब्दों में सुव्यवस्थित अभिव्यक्ति को काव्य माना गया है। अब देखिए, सिंपल से आप किसी का नाम सुनते हैं, आज आप देखिए मेरा नाम, मेरा नाम सुना आपने, शोभा, एक शब्द है, शब्द है, लेकिन सुंदर भी है, इसका अर्थ सुंदर है ना शब्द, और सार्थक भी है। सार्थक कैसे? कार्य वो जो बहुत शोभापूर्ण हो। तो जब ये वाक्य पूरा बनेगा ना कि कोई भी कार्य इस प्रकार हो जो शोभापूर्ण हो, मतलब सार्थक हो, सुंदर हो और आकर्षण युक्त हो, शोभा का अर्थ यही हुआ, ठीक है। तो अब देखिए, पाश्चात्य विद्वान कॉलरिज ने कहा कि कोई भी काव्य वो हो, कोई भी कविता वो हो जो सार्थक हो, अर्थपूर्ण हो और सुंदर शब्दों के साथ सुव्यवस्थित, अच्छी तरह अभिव्यक्त हो। अभिव्यक्त मतलब स्पष्ट हो, सामने के समक्ष हो, सबको सम, समझ के समझने आ, आने वाली हो, ठीक है। अभिव्यक्त को काव्य माना गया है। अब इन्होंने इंग्लिश में दी है, आपको टेंशन ना लेना, इंग्लिश में इतनी लर्न नहीं करनी, आपको हिंदी अर्थ ध्यान रखना है, ठीक है। हिंदी अर्थ ही आता है। Poetry is the best word in the best order. और इंग्लिश में भी ध्यान रखने के लिए आपको ध्यान रखना, the best word in the best order.
सार्थक और सुंदर शब्दों में सुव्यवस्थित अभिव्यक्ति को ही क्या कहा गया है? काव्य। ये किसने कहा? कॉलरिज ने। फिर नेक्स्ट देखिए, डाइड्रेन ने कहा कि संगीत को काव्य, व्यक्त संगीत, जो भी सामने व्यक्त हो रहा है, पेश हो रहा है, कविता क्या है? काव्य है, ठीक है, काव्य ही है। और जो व्यक्त संगीत है, संगीत के माध्यम से दिख रही है। आज देखिए गाने हम याद नहीं करते लेकिन याद हो जाते, क्यों? क्योंकि वो काव्य है। कोई भी गीत उठा के देखिए आपको बहुत इजी वे में याद होएगा। आप कहीं से सुनते ही है ना, किसी रील में भी सुन लिया तो आपके दिमाग में चलता है गाना, क्यों? क्योंकि वो पोइट्री है, उस काव्य के रूप में लिखा गया है। तो इन्होंने क्या कहा? Poetry is the articulate music, व्यक्त संगीत है। किन्होंने कहा? डाइड्रेन ने, ठीक है। अब देखिए नेक्स्ट इन्होंने काया कालायल ने संगीतमय विचार को काव्य के रूप में व्यक्त किया है। जो भी संगीतमय विचार हमारे दिमाग में आए, देखिए एक गीत मैं आपको बताऊं, मोरा मन दर्पण कहलाए, भले बुरे सारे कर्मों को देखे और दिखाए, मोरा मन दर्पण कहलाए। अब इस पंक्तियों में देखें, वैसे मेरी आवाज इतनी अच्छी नहीं है जो आपको अच्छा लगेगा गीत, मेरा अर्थ कहने का मतलब था संगीतमय विचार। इसके अंतर्गत इन शब्दों को सुनिए आप, एक एक शब्द कितना अर्थपूर्ण है, कितना सार्थक है, सार्थक भी है और सुंदर भी है कि मेरा मन, मेरा मन क्या है? दर्पण के समान है, जिसमें अच्छा और बुरा दोनों स्वयं व्यक्ति को दिखता है। कहना चाहिए तो एक लाइन में ये भी कह दे कि मोरा मन दर्पण के लिए, मेरा मन जो है वो एक आईना है जिसको अच्छे और बुरे के रूप में मुझे दिखाई देता है, यही है। लेकिन इन्होंने किस तरीके से कहा? संगीतमय विचार, यही तो काव्य है। और ये क्या बना? काव्य बना, और यही गीत बन जाते हैं आके। Poetry we will call musical thought. Poem क्या है, पोएट्री क्या है, काव्य क्या है? एक म्यूजिकल थॉट है, एक संगीतमय विचार है, ठीक है। आगे देखिए, मिल ने बुद्धि और भाव के संयोग को काव्य माना है। मिल ने क्या कहा कि बुद्धि, ठीक है, इंटेलिजेंसी और भाव, इमोशंस, फीलिंग्स, ठीक है, बुद्धि और भाव के संयोग को काव्य माना है। जब ये दोनों मिल जाते हैं, एक व्यक्ति की बुद्धि और उसके भाव। आज बुद्धि इस गाने में क्या हुई, मेरा मन दर्पण कहलाए, भले बुरे सारे कर्मों को। अब इसमें क्या है, बुद्धि लगी कि मेरा मन क्या है, दर्पण है। किसने कहा? दिमाग ने कहा, माइंड ने कहा। और किस रूप में? भाव के रूप में निकला कि मैं जो अच्छा सोचती हूँ किसी के लिए, जो अच्छा करती हूँ या कोई बुरा करती हूँ, वो सब मेरा मेरा मन मुझे बताता है कि आप क्या गलत करते हो। लेकिन इसको बुद्धि के माध्यम से भाव और दोनों जुड़ गए, इनके सहयोग से क्या बनता है? काव्य बनता है। Poetry is the intellectual colours by feelings. Feeling क्या है? बुद्धि और भाव का सहयोग है, जुड़ाव है, ठीक है। आगे देखिए, हैजलिट ने कहा है, हैजलिट ने क्या कहा, कविता को कल्पना व मानव मनोवेगों की भाषा कहते हैं। आज देखिए, उस जिसने भी ये गीत बनाया तो उसने उसकी कल्पना लगी कि मन क्या है, मन तो दर्पण है, मन एक आईना है। ये भी तो बोल सकता है कि मन एक आईना है, हम इसमें जो सोचते हैं और हमें सबको पता है कि अच्छा बुरा हमें दिखता है, लेकिन उसने उसको किसमें करा, कविता में पिरो लिया, संगीत में पिरो लिया। क्या मानव के मनोवेगों को जो उसने करा, जो उसने फील करा, भाव उसका है। Poetry is the language of imagination, कल्पना है एंड पैशंस, क्या है, मन के मनोवेग हैं। ऐसे सारे गीत देखिए आप, कोई भी दुख का या संगीत का कोई भी अब एक दूसरा गीत उठा लीजिए, जैसे ये तो सच है कि भगवान है, हाँ मगर फिर भी अनजान है, धरती पर रूप माँ बाप का। इसमें क्या है, इसमें मेरे को ये नहीं है कि मैं आपको बहुत गाने समझा रही हूँ, ठीक है, मैं आपको उदाहरण दे रही हूँ कि आप देखिए, ऐसे तो हम सबको पता है कि धरती पर रूप रूप हमारे माता पिता हमारे इस रूप में, लेकिन फिर भी इन शब्दों को, इन सार्थक शब्दों को जोड़ करके एक काव्य बना, एक संगीत बना। क्या उस कवि की कल्पना से और उसके मनोवेग से, जैसा वो सोचता था, जैसा फील करता था, ये हैजलिट ने कहा है कि काव्य ये है। क्लियर, आपको समझ में आया? ठीक है, आगे देखिए पाश्चात्य काव्य शास्त्रियों ने क्या कहा। अब इसको याद करने से हमें कैसे ध्यान रखना है। कॉलरिज ने कहा the best word in the best order, सार्थक और सुंदर शब्द। सिंपल हमें ये याद रखना है, पूरी परिभाषा ध्यान नहीं। डाइड्रिन ने कहा व्यक्त संगीत, म्यूजिक जो व्यक्त होता है संगीत के रूप में। आज आप गाने गाना और गाने में सोचना क्या क्या भाव आ रहे हैं, ठीक है ना। और फिर काला कालायल ने कहा म्यूजिक, म्यूजिकल थॉट, संगीत में विचार ही काव्य है। मील ने कहा बुद्धि और भाव, इंटेलिजेंसी कलर्ड और बाय फीलिंग, जो हम भाव करते हैं, महसूस करते हैं और जो हमारी बुद्धि में सहयोग होता है, इनके आधार पर जो विचार बनते हैं वो काव्य है। और हैजलिट ने कहा कल्पना, इमेजिनेशन और मानव मनोवेग, पैशन, इनके दोनों के मिलाव से ही क्या होता है, काव्य तैयार होता है। उम्मीद करती हूँ आपको समझ में आ रहा होगा, बोरिंग नहीं लग रहा होगा। काव्य को बहुत इंटरेस्ट से पढ़ना स्टूडेंट्स, बहुत इजी सब्जेक्ट है, लेकिन उदाहरणों के माध्यम से समझना, ठीक है। आगे देखिए दृश्य काव्य जो हम देखते हैं में नेत्रों से देखे जाने वाले नाटक होते हैं। अब आप देखिए, आपको मैं क्योंकि सास भी कभी बहू की अभी जो भी इसको ढंग से देखता होगा ना, बहुत पुराना सीरियल है वैसे ये, लेकिन जो अभी भी आपके रिसेंटली जो नाटक चलते होंगे या ध्रुव, आप अपन ऐतिहासिक नाटक उठा के देखें, ध्रुव स्वामिनी, स्कंद गुप्त, ये सब क्या है, नेत्रों से देखने वाले नाटक हैं। और पढ़ने से ज्यादा आप टीवी के माध्यम से आप देखेंगे तो आपको बहुत अच्छे तरीके से दृश्य के रूप में दिखेंगे। दृश्य काव्य क्या होता है, नेत्रों से देखे जाने वाले नाटक आदि को रखा जा सकता है। और श्रव्य काव्य सुने सुनाए योग्य, जैसे आपकी दादी माँ कहानी सुनाती हैं, कविताएं सुनाती हैं, ठीक है, जैसे छोटे बच्चे की किताबों में कौन कोई कैसे कविताएं होती है, ची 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 चिड़िया रानी, इस तरीके की कविताएं होती है ना, वो क्यों होती है? सुनने सुनाने, ताकि बच्चे के बोलने का भी प्रेशर अच्छा हो, ठीक है ना, तो रखी जाती है। ये सब क्या है? श्रव्य कविता है। नैतिक शिक्षा की जो कहानी है वो सब क्या है? श्रव्य काव्य, ठीक है। आगे देखिए, दृश्य काव्य में नाटक आदि आते हैं और श्रव्य काव्य में पहले प्रमुखतः दो भेद गद्य और पद्य किए गए हैं। श्रव्य काव्य में क्या आता है? पहले श्रव्य काव्य में दो भेद हैं, गद पद्य और गद्य। पद्य के पुनः पद्य, अब इसको हम एक सारणी के माध्यम से ही पढ़ेंगे। पद्य के पुनः प्रबंध और मुक्तक, ये दो भेद किए गए हैं। प्रबंध में क्रम क्रमबद्ध सिलसिलेवार पद्य रचना होती है। प्रबंध के अंतर्गत कैसे होती है? क्रमबद्ध सिलसिलेवार एक क्रम से रचना होती है। और मुक्तक में सिलसिले की आवश्यकता न होकर प्रत्येक छंद एक दूसरे से मुक्त स्वतंत्र होता है। मुक्तक काव्य में कैसे होते हैं? एक क्रमबद्ध तरीके से नहीं होते, प्रत्येक पद अलग अलग होता है, स्वतंत्र होता है। प्रबंध काव्य के आकार की दृष्टि से दो भेद, महाकाव्य और खंड काव्य होता है। जो प्रबंध होता है वो दो भेद होते हैं, एक प्रबंध का महाकाव्य और खंड काव्य। महाकाव्य में समग्र जीवन चित्रण का प्रयास है, संपूर्ण जीवन चित्रण होता है। जैसे रामचरितमानस महाकाव्य इसलिए है क्योंकि तुलसी ने श्री राम के बाल्यकाल से लेकर उसके जीवन के चरमोत्कर्ष तक का समग्र जीवन अंकित किया है। जो रामचरितमानस है तुलसीदास जी के द्वारा कृत, ठीक है, इसमें इन्होंने महाकाव्य है, इसमें राम जी के समग्र जीवन का चित्रण किया, ठीक है, बालक से लेके उसके उनके जीवन के चरमोत्कर्ष तक समग्र जीवन का व्यक्तित्व बताया उन्होंने। और खंड काव्य क्या होता है? जीवन के एक खंड, एक हिस्से का चित्रण। जैसे बताइए, यहाँ पर देखिए, इस जगह देखिए, खंड काव्य में, खंडित काव्य में जीवन के एक खंड या हिस्से मात्र का चित्रण होता है। पंचवटी खंड काव्य का उदाहरण है। जो पंचवटी रचना है मैथिली शरण गुप्त जी की, वो क्या है? खंड काव्य है, जिसमें श्री राम के पंचवटी जीवन संबंधी जीवन के भाग का चित्रण हुआ है। श्री राम जी के एक भाग का, जीवन के चित्रण का एक भाग का वर्णन हुआ है। अब हम इसको एक बार थोड़ा नोट्स में पढ़ें, तो चलिए आगे पहले ये थोड़ा और है, चलिए इसको पढ़ें। इसी प्रकार मुक्तक के दो भेद माने गए। मुक्तक के कितने? दो भेद, पाठ्य पुस्तक, पाठ्य मुक्तक और दूसरा गेय मुक्तक, जिसको गीति काव्य भी कहा जाता है। पाठ्य मुक्तक क्या होता है? पढ़ने सुनने मात्र के लिए होता है, जैसे पढ़ लिया सुन लिया, ठीक है, जैसे रहीम और बिहारी के दोहे। और गीति काव्य में संगीतात्मकता, काव्यत्व का सार्थक संगम होता है। और गीति काव्य में क्या होता है? संगीत होता है। कबीर, सूर, तुलसी, मीरा आदि के पद इसी गीति काव्य का उदाहरण है। अभी जब हमने पैराग्राफ पढ़ा, कईयों को समझ में आया होगा, कईयों को नहीं। मैं जानती हूँ स्टूडेंट्स, क्योंकि जब ये चीज इस तरीके से लिखी रहती है ना एक पैराग्राफ में, बहुत कम तरीके से समझ में आती है। लेकिन अब हम इसको एक उदाहरण के वे से समझेंगे, एक रूपरेखा के माध्यम से समझेंगे। देखिए, काव्य रूपों की सारणी चार्ट के माध्यम से। अब देखिए काव्य दो भागों में बांटा होता है, दृश्य काव्य में और श्रव्य काव्य में। ये एक फ्लो का चार्ट है। काव्य जो काव्य है, काव्य दो रूपों में, दो रूप होते हैं उसके, दृश्य काव्य और श्रव्य काव्य। ठीक है, दृश्य काव्य के अंतर्गत नाटक आता है, प्रकरण आता है, रूपक के दस भेद आते हैं। मुख्य मुख्यतः आप ध्यान रखिए नाटक आता है, अपन नाटक देख करके ये दृश्य काव्य। लेकिन श्रव्य काव्य के अंतर्गत क्या आता है, आप सुनते हैं जब पढ़ते हैं तो पद्य भी पढ़ते हैं, पढ़ते हैं ना, सिक्स्थ क्लास फर्स्ट क्लास से आप हिंदी पढ़ते आए होंगे तो आपने पद्य के भी कुछ भाग देखे और गद्य के भी देखे देखे। अब देखिए पद्य में, पद्य को दो भागों में बांटा गया है, प्रबंध और मुक्तक। पद्य को दो भागों में, प्रबंध और मुक्तक। ठीक है, प्रबंध काव्य और मुक्तक काव्य। अब प्रबंध काव्य जो होता है, प्रबंध काव्य के दो रूप होते हैं। महाकाव्य हमने साहित्य में अभी पढ़ते आए ना, कुछ महाकाव्य होते हैं, कुछ खंड काव्य होते हैं। प्रबंध महाकाव्य, प्रबंध खंड काव्य, प्रबंध के दो भेद होते हैं, महत्वपूर्ण है इसलिए समझा रही हूँ स्टूडेंट। मुक्तक, मुक्तक के पाठ्य मुक्तक जिसको दोहा, कवित आदि कहते हैं, और मुक्तक गेय मुक्तक गीति काव्य। प्रबंध एक क्रमबद्ध होता है, सिलसिलेवार होता है, बड़ा बड़ा सारा होता है। महाकाव्य खंड काव्य दो भाग होते हैं, लेकिन मुक्तक में छोटे छोटे दोहे लिखे जाते हैं। अब कैसे दोहे होते हैं मुक्तक में, देखिए पाठ्य मुक्तक, एक तो पाठ्य मुक्तक होता है छोटा दोहे के रूप में, और गीति मुक्तक संगीत के आधार पर होते हैं। और गद्य के अंतर्गत क्या आते हैं आप सब जानते हैं, निबंध, उपन्यास आदि भेद किसके अंदर आते हैं, गद्य के अंतर्गत अपन पढ़ते हैं। अब देखिए आगे इसको अब नोट्स के अनुसार पढ़िए। अभी तक हमने क्या पढ़ा, किताब, अब हम नोट्स के अनुसार पढ़ेंगे। देखिए शुक्ल ने कहा, शुक्ल जी ने, आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने कहा कि काव्य आनंद की प्रतीति कराने वाला होता है। इन्होंने भी वही बात कही, शब्दार्थ की अभिव्यक्ति का सशक्त माध्यम है। आन का इन्होंने शुक्ल जी ने क्या कहा कि काव्य वो है जो आनंद, हमें खुशी प्रदान करे, हमें आनंद प्रदान करे, हमारे अंदर रस प्रदान करे, और शब्द की साथ में शब्द के अर्थ की अभिव्यक्ति वो सशक्त हो, एकदम एक्यूरेट हो। अब देखिए आगे इसमें मैंने इसको अपने नोट्स के अकॉर्डिंग समझाने की कोशिश करी है स्टूडेंट्स, उम्मीद करती हूँ आपको बहुत अच्छा समझ में आएगा। यहाँ पर काव्य के रूप और भेद दो हैं, हमने यहाँ पे पढ़ा श्रव्य काव्य और सॉरी दृश्य काव्य और श्रव्य काव्य। जो नेत्रों से देखे जाते हैं वो होता है नाटक, और जो श्रव्य काव्य सुनने सुनाने योग्य होता है वो होती है कहानी और कविता। क्लियर?
अब देखिए जो श्रव्य काव्य होता है उसको दो भागों में बांटा गया है, और श्रव्य काव्य को पद्य और गद्य में। गद्य के अंतर्गत तो निबंध और उपन्यास आदि आते हैं, और पद्य के अंदर हम प्रबंध को पढ़ते हैं। प्रबंध का अर्थ होता है क्रमबद्ध रचना या सिलसिलेवार, और मुक्तक होता है प्रत्येक छंद एक दूसरे से स्वतंत्र होता है, अलग अलग होते हैं, ठीक है, अलग अलग दोनों का अर्थ होता है, ये मुक्तक कहलाते हैं। आगे देखिए प्रबंध के अंतर्गत वही, अब प्रबंध के अंतर्गत देखिए जो ओ सॉरी पद्य के अंतर्गत देखिए प्रबंध जिसको हम क्रमबद्ध कहते हैं, मुक्तक जिसको हम स्वतंत्र कहते हैं। प्रबंध महाकाव्य दो भागों में बांटा गया है प्रबंध को, और दूसरा खंड काव्य। जो हमने ऊपर पढ़ा उसको हम नोट्स के अकॉर्डिंग किस तरीके से लिखेंगे। मुक्तक जिसको हम स्वतंत्र कहते हैं, ये दो प्रकार होते हैं, पाठ्य मुक्तक जिसको दोहा कवित कहा जाता है, और गेय मुक्तक जिसको गीति काव्य कहा जाता है, जो गाने योग्य होता है। देखिए प्रबंध का अपन पढ़े पहले, प्रबंध क्रमबद्ध, एक मिनट इसको थोड़ा बड़ा कर देते हैं अपन। देखिए हम्म देखिए अब महाकाव्य, महाकाव्य का अर्थ क्या होता है? समग्र जीवन का चित्रण, जैसे राम रामचरितमानस में तुलसी जी ने किया। तुलसी ने राम के बाल्यकाल से लेके उनके जीवन के पूरा समग्र चरमोत्कर्ष तक, जैसे राम जी का जीवन उत्कर्ष की ओर हुआ, उसका समग्र वर्णन था। और खंड काव्य में क्या होता है? जीवन के एक हिस्से मात्र का, ठीक है, एक हिस्से मात्र का या खंड का वर्णन होता है। जैसे पंचवटी में मैथिलीशरण गुप्त ने श्री राम जी के पंचवटी संबंधित जीवन का चित्रण किया। ये तो हुआ प्रबंध के अंतर्गत। अब इसके मुक्तक के अंतर्गत मुक्तक दो प्रकार के होते हैं, पाठ्य मुक्तक और गेय मुक्तक। कौन सा? पाठ्य मुक्तक और गेय मुक्तक। गेय संगीत वाला और पाठ्य मुक्तक में दोहा, कवित, इस प्रकार पढ़ने व सुनने मात्र से हमें समझ में आते हैं। जैसे बिहारी और रहीम के जो दोहे होते हैं वो पाठ्य मुक्तक होते हैं। बिहारी और रहीम के जो दोहे हैं वो कैसे होते हैं? पाठ्य मुक्तक। और गेय मुक्तक कैसे होते हैं? देखिए गेय में क्या होता है, ये संगीतमय होते हैं। संगीत काव्य का सार्थक संगम होता है। कबीर के, सूर के, तुलसी के, इन सब के जो दोहे होते हैं, वो जो रचनाएं होती हैं वो कैसी होती है? गीति काव्य। अब देखिए बिहारी का आप सुनिए कैसे पाठ्य पुस्तक बिहारी का मैं आपको पढ़ के सुना रही हूँ। बतसर, देखिए बिहारी का कैसे सुनिए, बिहारी का आप सुनिए इसको। बतसर लालच लाल की मुरली धरी लुकाई। आप देखिए इसको पढ़िए सुनिए, सिंपल एक अपन पढ़ने के माध्यम से इसको समझ रहे हैं, पढ़ रहे हैं ना इस तरीके से ही समझ रहे हैं।
अब यहाँ पर देखिए कबीर की रचना पढ़िए, कबीर की रचना को पढ़िए, एक संगीत के माध्यम से पढ़ेंगे आप। सुखिया सब संसार है, सुखिया सब संसार है, खाए और सोवे, दुखिया दास कबीर है, जागे अरु रोवे कबीरा, जागे अरु रोवे। अब इसको हमने किस माध्यम से गाया? गीत के माध्यम से, संगीत के माध्यम से। लेकिन बिहारी के आप इसके दोहे को आप संगीत के माध्यम से कर सकते हैं क्या? नहीं, ऐसे थोड़ी ना पढ़ोगे। बसरत लालच नहीं, बतसर लालच लाल की मुरली धरी लुकाई, जो पढ़ने के माध्यम से समझ में आए। ठीक है, तो अंतर आपको समझ में आ गया। महाकाव्य जिसमें समग्र जीवन का बाल्यकाल से लेकर चरमोत्कर्ष तक राम के जीवन का पंच खंड काव्य में किसी एक खंड का, और मुक्तक के अंतर्गत दो प्रकार के मुक्तक, दो प्रकार के मुक्तक कैसे देखिए, पाठ्य मुक्तक और मुक्तक के अंदर दो प्रकार के पाठ्य मुक्तक और गेय मुक्तक। पाठ्य जो पढ़ने और सुनने मात्र हो, संगीत के अनुसार गेय मुक्तक, और ये सब किसके अंतर्गत रखे गए हैं? पद्य के अंतर्गत। उम्मीद है आपको समझ में आया। चलिए आगे बढ़े। अब देखिए काव्य के अंग क्या होते हैं। काव्य में प्रमुखतः दो पक्ष माने गए हैं, भाव पक्ष और कला पक्ष। काव्य के अंतर्गत क्या माना गया है? दो पक्ष, भाव पक्ष और कला पक्ष। अर्थात वर्ण्य विषय वस्तु, जो भी आप वर्ण वस्तु पढ़ते हैं, शिल्प वस्तु अभिव्यक्ति का माध्यम, भाव पक्ष या वर्ण्य वस्तु के अंतर्गत रस आता है, क्या आता है? आनंद प्राप्त होता है। उसी के साथ गुण, दोष आदि की चर्चा भी होती है। और कला पक्ष या शिल्प वस्तु अभिव्यक्ति के अंतर्गत अलंकार, शब्द शक्ति, रीति, छंद आदि आते हैं। इस पुस्तक में काव्य के आवश्यक अंगों को समझने समझाने के लिए हम पृथक पृथक रूप से रस, अलंकार, गुण, रीति, दोष, छंद आदि समझने का प्रयास करेंगे। अब देखिए इसको नोट्स के माध्यम से समझिए क्या कहने का तात्पर्य है कि काव्य के जो अंग है, काव्य के अंग या तत्व दो पक्ष के हैं। किस प्रकार से हैं? दो पक्ष होते हैं। किसके? काव्य के अंगों का जो पक्ष होता है वो क्या होता है? दो प्रकार से होता है। देखिए कैसे। भाव पक्ष जिसके अंतर्गत हम क्या रखते हैं? रस, गुण, दोष। भाव पक्ष के अंतर्गत रस को, जो जिस व्यक्ति का जैसा भाव होगा, वात्सल्य का भाव होगा तो वात्सल्य, माधुर्य, ओज गुण होंगे तो जो मतलब ओज गुण की रचना होगी तो ओज जैसा गुण दिखेगा, प्रसाद जैसी रचना होगी सादी सिंपल तो प्रसाद गुण दिखेगा। माधुर्य होगी, मीरा के मीठे पद होंगे तो इस तरीके से माधुर्य। क्या दोष आया, ग्रामत्व दोष आया है, क्या है, ये सब आगे हम रस गुण दोष सब पढ़ेंगे काव्य के अंतर्गत। अभी यहाँ पर बताया है कि जिस प्रकार के व्यक्ति के भाव होंगे, कवि के भाव होंगे, उसी प्रकार उस वो उसके अंतर्गत रस आएगा, गुण आएगा, दोष आएंगे। ये तो भाव पक्ष कहलाता है। अब कला पक्ष क्या कहलाता है? कला पक्ष के अंतर्गत देखिए वर्ण्य वस्तु जो विषय वस्तु है, शिल्प वस्तु, अभिव्यक्ति का माध्यम। अब इसके अंतर्गत कला पक्ष के अंदर आता है कि कौन कौन सा अलंकार रखा गया, किस शब्द और अर्थ के माध्यम से रखा गया, कौन सी शब्दी का शब्द शक्ति का प्रयोग हुआ, कौन सी रीति आई, गोडी, पांचाली, ये सब रीति आई, और कौन से छंद का प्रयोग हुआ, दोहे का, सोरठे का, कवित का, घनाक्षरी का, ये सब कला पक्ष के अंतर्गत आते हैं। और भाव पक्ष के अंतर्गत क्या आता है? रस, गुण, दोष, ये सब आता है। क्लियर? उम्मीद करती हूँ आपको समझ में आई होगी, आज का सेशन आपको समझ में आया होगा। तो आज हम थोड़ा अपना थॉट समझें कि क्या है। स्टूडेंट्स, काव्य से संबंधित ये पहली क्लास थी और इस पहली क्लास के अंतर्गत ये समझना बहुत जरूरी था कि काव्य का स्वरूप क्या है, काव्य के भेद क्या है। ठीक है, मैंने दोनों माध्यम से आपको समझाया। पहले हमने नोट्स, पहले हमने बुक की विस्तार रूप से समझा, ठीक है, वर्णन के माध्यम से समझा, फिर हमने उसको नोट्स के माध्यम से समझा। ठीक है, इसी प्रकार आपकी क्लासेस आएंगी जिसमें मैं किताब से संबंधित कोटेशंस भी आपको पढ़ाऊंगी और नोट्स के अकॉर्डिंग भी काव्यशास्त्र को समझाती चलूंगी। स्टूडेंट्स, आज का जो एक कोटेशन है देखिए क्या है, सबसे बड़ा न्यायालय हमारा मन होता है। क्या सही है क्या गलत है उसे सब पता होता है। इसी में मैंने आपको एक उदाहरण भी दे दिया कि हमारा मन हमारा एक आईना है, एक जज के रूप में, एक न्यायालय के रूप में काम करता है ये।
ठीक है, सबसे बड़ा न्यायालय हमारा मन है। हमारा मन हमें जानता है कि हम कितनी अपने लक्ष्य के प्रति तैयारी कर रहे हैं, ठीक है, और क्या हमारे लिए सही है और क्या गलत, ये सब उसे पता होता है। उम्मीद करती हूँ आपको मेरी क्लासेस अच्छी लगती होंगी। क्लासेस अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब जरूर करिए। ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए स्टूडेंट्स, ताकि हमारा परिवार, हमारे यूट्यूब का चैनल जो परिवार है ये बहुत बड़ा बने और मैं बेस्ट से बेस्ट देने की कोशिश करूँ। ठीक है स्टूडेंट्स, मैं हमेशा आपके लिए शुभकामना करूंगी। आप अपने लक्ष्य के प्रति, आप अपने जो भी कंपटीशन की आप तैयारी कर रहे हैं, बेस्ट परफॉर्मेंस करें और बहुत जल्दी सिलेक्ट हों। इसी शुभकामनाओं के साथ धन्यवाद।